हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो यूर चैनल रूची जेस्पी जेंब ब्लॉंक्स आज हमें आपके सब्सक्राइब कर रहे हैं मुदक की ऐसी रेस्पी जिसमें एक मुदक में आप दो दो फ्लेवर को नज्वाय कर सकते हैं तो फ्रेंड्स है ना ये अमेजिंग रेस्पी तो एक ही मुदक में दो दो फ्लेवर को हम कैसे नज्वाय करेंगे तो इसके लिए आपको फुल वीडियो वाश करने होगे तो चलिए शुरू करते हैं गर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज मावा ले लिया है यानि की खुया और इसे हम पैन में डाल कर थोड़ा सॉफ्ट कर लेते हैं तो इसे हम मिट टू लो फ्लेम पर इसे चलाते रहेंगे और इसे सौफ्ट फोर्म में कर लेंगे थोड़ा सॉफ्ट हो जाने पर इसमें हम एक सुज़ीड चमच पिसी हुई शक अच्छी तरह से हम मिक्स कर लेंगे और इसे मेट टू फ्लेम पर हमें चलाना है और यह अच्छी तरह से मिक्स हो गए हैं तो वस इन्हें हम ठंडा करने के लिए रख देते हैं और नेक प्लेट में शिफ्ट कर देते हैं यह अच्छी तरह से ठंडा हो चुका है तो इसे थ लग लग फ्लेवर देना है अलग लग कलर देना है तो यहां पर हम थ्री पार्ट में से डिवाइड कर लेते हैं बराबर पार्ट में तो सबसे पहले यहां पर हम यलो कलर लेते हैं थोड़ा सा यलो कलर इसमें डाल देते हैं और इसमें रोज वाटर या गुलाग जल या आप तो यहां पर हम केवडा डाल देते हैं वो भी एक या दो ड्रॉप ज्यादा डालने पर यह कड़वा हो जाएगा तो आप ज्यादा बिल्कुल न डाले और इन्हें एक के करके अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगी है आप इन्हें अलग पीट में ही मिक्स करें जिससे कलर आपास में न हो हूपँ है तो इन्हें अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे अगर आपके पास इलीपीड नहीं है तो आप ट्राइच कर सकते हैं है तो इन इसी तरह से मिलाते हैं हम अच्छी तरह से mix कर लेंगे और हमारे यह तीनों पार्ट इपर अव्रेडी हैं तो हमने यहाँ पर ले लिया है मोदक मोल्ड और इससे पहले हम घी से अच्छी तरह से grease कर लेंगे जिससे हमारे मोदक बड़ी आसानी से बाहर निकल हैं थोड़ा सा प्रेस करते हुए मिसे सेट करेंगे और बंद कर देंगे सिर्फ पूरी तरह से और दूसरा कलर लेंगे बाकी बच्चे हुए पार्ट में उसे हम फिल कर देंगे इसे हमें दबा दबा कर थोड़ा सा फिल करना है थोड़ा प्रेस करते हुए हम इसे फिल और फिल करने के बाद इसे हम ओपन कर लेंगे और ये बड़ी आसानी से बहार निकल आएगा क्योंकि हमने इसे ग्रीस किया हुआ था तो बस आप एक बार ही ग्रीस करें बार बार ग्रीस करने के ज़रुरत नहीं पड़ेगी और अगर आपको अच्छी तरह से नहीं आया है तो इस तरह से आप हांसे भी शेप दे कर इसे सेट कर सकते हैं इसे फिल करने का एक दूसा मेधर्ड भी है वो भी हम आपको बता रहे हैं तो आप मोल्ड में पहले एक कलर को सेट कर ले अच्छी तरह से फिल कर लेना है और जो दूसा पार्ट है उसमें दूसा कलर हम फिल कर देंगे इसे हम प्रेस करते ही वे फिल कर लेंगी इसे बनाना बहुत ही है और ये खाने में काफी त्रेश्टी है तो इस तरह त्राइक करें एक ही मुद्दक में दो-दो फ्लेवर कर सकते हैं यह काफी टेस्टी लगता है उसे बनाना भी बहुत एजी है बहुत ही कम समय में यह बनकर रड़ी हो जाते है तो आप देख सकते हैं कितने सुन्द मोदग त्यार हुए है डबल कलर और डबल फ्लेवर तो इस तरह से हमने सारी मोदग त्यार कर लिए हैं फ्रेंट्स आपको कोई रेस्पी कैसी लगी हमें कमेंट्स बॉक्स जाकर जरूर बताईएगा अगर आपको यह थोड़ी सी अच्छी लगी हो तो आप मैं चैनल को लाइक करें सब्सक्राइब करें जादा से दर फ्रेंड्स और फेंट्स और शेयर करें जल्दी मिलते हैं नेक्ट रेस्पी मे तब तक लिए थैंक यू टेक क्यों बाई बाई